जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग भाई? आई आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सबसे पहली लाइन तो मैं आपको बता दूं, ये आपके लिए एक योद्धा बैच हम लोग लेके आने वाले हैं। इकतीस को लॉन्च किया जाएगा। यदि आपको सीईटी देना है आने वाले टाइम में या इसके अलावा कोई हरियाणा का एग्जाम देना है तो आप इस योद्धा बैच से आप लोग जुड़ सकते हो। अब जिसका भी एग्जाम बच्चे तीस इकतीस को है, मैं कहता हूं सबसे पहली लाइन सेल्फ कॉन्फिडेंस, यानी कि आत्मविश्वास आपका मजबूत हो, कॉन्फिडेंस, हौसले आपके बुलंद हो, नेगेटिव मत सोचना, कहते हैं बी पॉजिटिव, हमेशा ही एक अच्छा सोचना आपको। आने वाले दो दिन मेहनत करो, पीवाईक्यू जितने पीवाईक्यू लगा सकते हो उतने पीवाईक्यू लगाओ, एमसीक्यूज लगा सकते हो एमसीक्यूज लगाओ, मॉक यदि आपने पहले भी लगा रखे हैं तो एक दो मॉक लगा के पक्का एग्जाम में बैठो। करंट अफेयर पिछले लगभग छह सात महीने की पक्की यदि पीडीएफ फॉर्म है तो उसको पढ़ के जाओ, हार्ड कॉपी तो उसको पढ़ के जाओ, लिखा हुआ है आपने नोट्स बनाए तो उसको रिवाइज कीजिए, नया पढ़ने की कोई नीड नहीं है। यहां से यदि ये भी पीडीएफ आपको है, कोई बुक आपके पास है या कोई नोट्स आपने बनाए हैं तो इनको रिवाइज कीजिए, क्योंकि यहाँ से दस क्वेश्चन आपके आने वाले, बहुत मेन चीज होगी यहाँ पे, ठीक है। तो पीडीएफ फॉर्म से, पीडीएफ नहीं है तो ECA ACADEMY application को download कर लो, वहां पे मैं अभी के अभी पीडीएफ डाल देता हूं, वहां से पढ़ लेना, ठीक है। चलिए, जो बच्चे मॉक चाहते हैं, पीडीएफ चाहते हैं बिल्कुल मुफ्त में, तो ECA ACADEMY application को download कर लो, वहां पे बहुत कुछ आपको मिल जाएगा। सेकंड, ANM स्टाफ नर्स के जो बच्चे हैं, यदि मॉक टेस्ट आप देना चाहते हो, तीन सौ निन्यानवे रुपए में एक बेस्ट मॉक टेस्ट आपको दिए गए हैं भाई, उनको लगाओ, उनमें जितने मार्क्स आएंगे ना, ये समझ लो कि आपका लेवल वही है, क्योंकि एक ऐसे लेवल का मॉक बनाया गया है जो आपके एग्जाम में डिक्टो कॉपी आपको मिलेगा, ठीक है। अगेन बोल के जाता हूं तीन लाइन, सेल्फ कॉन्फिडेंस कम नहीं होना चाहिए एग्जाम निकालने के लिए, आत्मविश्वास दिल में से आवाज निकलनी चाहिए कि भाई मैं एग्जाम निकालूंगा। मैं मैक्सिमम एमसीक्यू एंड पीवाईक्यू जितने दो दिन में लगा सकते हो उतने लगा दो, उन्हीं में से एग्जाम में फंस जाएगा। जो आपका स्पेशल सब्जेक्ट का एग्जाम होने वाला है, आपने जो डिप्लोमा में या डिग्री में जो भी आपको लगता है कि ये मेन सब्जेक्ट सब्जेक्ट है, यहां से क्वेश्चन पूछता है, उसके पीवाईक्यू एमसीक्यूज लगाओ जितने ज्यादा ज्यादा लगा सकते हो, ठीक है। आसपास के स्टेट जैसे राजस्थान, एमपी, यूपी, बिहार, पंजाब, दिल्ली, ये आसपास के स्टेट के यदि आपके पास पीवाईक्यू हैं तो कोई बुक है उनकी, तो उनको घोट के चले जाओ, मैं लिखित में देता हूं, वहीं से एग्जाम फंसेगा, ठीक है। ज्यादा टफ नहीं आएगा, आसान सा एग्जाम आएगा, ठीक है। जितना आपने मेहनत की हुई है उसमें से आप लोग एग्जाम निकाल लोगे। दो दिन बचे हुए हैं, मुझे विश्वास है कि आप लोग पक्का एग्जाम निकाल के आओगे, क्योंकि आपकी मेहनत सच्ची है, एक लंबे टाइम से आप पढ़ने लगे हुए हो, ठीक है। जी जान लगा दीजिए, भगवान आपके साथ हैं, किस्मत आप लोगों की वैसी अच्छी है, ठीक है। आपका एग्जाम डेफिनेट पास होगा, मन लगा के बस अच्छे से दो दिन आपने मेहनत कीजिए। Thank you so much.